ये एक ही है जो मैं हूँ आत्म माने मैं इसका और मेरा तत्तो एक है अलग-अलग नहीं है मेरा जब आत्मा कहा जाता है कोई तो है ना जो आत्मा की बात कर रहा है अगर मात्र आत्मा है तो उसमें आत्मा शब्द का कोई खास अर्थी नहीं रह जाता आत्मा माने मैं मैं अगर मात्र मैं है तो वो क्यों कहें मैं किस से कहें कैसे कहें स्वा आत्मा कहते ही कोई बन जाता है जो इस आत्मा पे दावा करता है प्रतिपादित मतलब यह जो अलग दिखाई दे रहा है चारो तरफ जो प्रतिपादित है जो विस्तियन है सो मने मैं जो इससे अलग हूँ ऐसे समझना है एहनकार क्या हुआ वो जो अपने आपको संसार से भी अलग माने और आत्मा से भी अलग माने वो दो तरफा भेद में जीता है एहनकार माने हम जैसे हैं देखो न ध्यान से हम दो तरफा भेद अंतर करते हैं मैं कौन हूँ मैं ओ दरवाजा नहीं हूँ मैं जमीन नहीं हूँ मैं मेरा पड़ोसी नहीं हूँ मैं संसार तो नहीं मैं अध्याद में क्या देता हूं ऊपर मैं S Kusha to नहीं दूसरी और हेंकार अपने आपको कि आत्मा से भी अलग करके देखता है हाट में अपने आपको इ Linux फिन उपाधियां देता है वह सब आत्मा पर लागू ही नहीं होती है तो आत्मा से भी अपने आपको भिन्न देखता है तो तुम कहते हो स्वा आत्मा पतिपादिता स्वा आत्मा मने अहंकार आत्मा की बात कर रहा है स्वा अहंकार आत्मा की बात कर रहा है और कह रहा है कि ये जो आत्मा है यही संसार है अभी तक वो क्या कह रहा था कि संसार अलग मैं अलग और आत्मा अलग अब उसको दिखाई दे रहा है मैं संसार और यात्मा तीनो एक है सब चो है मेरा ही विस्तार है मैं ही हूँ किस अर्थ में सा मेरा ही विस्तार है दुनिया के होने का जो अधार है कि वो दिखाई देती है सुनाई पड़ती है वही मेरे होने का अधार है वही तो मेरे भी होने का अधार है इस कमरे में बिस्किट दिखाई ना पड़े तो तुम कहोगे बिस्किट नहीं है और इस कमरे में गर्मा दिखाई ना पड़े तो तुम कहोगे गर्मा नहीं है कि दोनों के होने का अधार एक है कि दोनों इंद्रिगत रूप से प्रतीत होते हैं तो उस तल पर संसार और तुम एक हो और दूसरे भी तल पर तुम और संसार एक हो कि दूसरा तल क्या हुआ कि इंद्रियां न रहें तो संसार और तुम दोनों शून्ने हो जाते हो जैसा कि गहरे ध्यान में होता है संसार तो हटता ही हटता है उस समय तुम्हें अपनी सुध भी नहीं रह जाती लेकिन तुम होते हो उसी होने को आत्मा कहते है उसी होने को आत्मा कहते है अब यह आत्मा कोई ऐसी चीज नहीं है जो बाकी सबके हटने पर आ जाती है जब कहा जाता है स्वा आत्मा को अर्थ यह होता है कि यह आत्मा वो तत्त है जिसका विस्तार एहंकार और संसार है जब विस्तार सिमट जाता है तो सिर्फ यह तत्त जलता रहता है प्रकाशित होता रहता है और जब विस्तार पहल जाता है तो विस्तारी विस्तार दिखाई देता है यह तत्त तो आसानी से तब प्रतीत नहीं होता समेट लो तो आत्मा फैला दो तो संसार और इसका प्रमाण मात्र ध्यान है जो ध्यान को नहीं जानते उनको ये बात समझ में नहीं आएगी संसार के और हैंकार के न रहने पर भी तुम हो ये सिर्फ बात नहीं है ये एक गहरी प्रतीत होती है और वो अनुभव करके ही जानी जा सकती है तो इसलिए जो लोग ध्यान को नहीं जानते उनको ये बात जरा भी समझ में नहीं आएगी कि संसार भी न रहे मैं भी न रहूं फिर भी मैं बचा कैसे रह गया उसके लिए तो ध्यान का ही प्रमाण चलेगा इसलिए आप में से कई लोगों कि शक लभी दरा उड़ी उड़ी लग रही ही ये कैसी बात है कि कुछ न रहे तब भी मैं रहूँगा कि बात है आखिर में आ करके यही पैट कोगे न क्योंकि शब्द तो सारे वहीं तक ले आ देंगे किसी भी बात पर तुम्हें यकीन होगा कैसे अगर आखरी प्रमाण तुम्हारे भीतर जनी उठ रहा है आखरी बात पर तो एक अंदरूनी हां निकले तो ही बात बनती है यहां ठीक है वो अंदरूनी हां निकलती नहीं कि उस चीज को अभी चखा नहीं कि उस तीज को तुम चख सकते नहीं क्योंकि डर बहुत लगता है मैं हमें से पहले मेरा वह इस पाटन था यह अजिशनी थी थोड़ा गनी हुझा था मैं वह कर्देशन करते जी मतलब सामिस पजास में तकना थान रवाते जी तले पढ़ना है पर जब मैंने वह पालवार सुना कि इस पाटन ही और फॉलो कर रहे हो और इक तरह भी थोड़ा कर रही तो एक तरह दो चूपिया तो पर अब जब आपने बात करी है और मैंने पढ़ा भी कि हमें अब लरंतर एक सेट अफ मज़िएटर उन्हाना चाहिए अगर उसका नतीजा यह निकलता है कि आप 2400 घंटे ध्यान में रह पाओ तो व्यधी की तरह उसमें कोई बुराई नहीं है पर अगर उसका नतीजा यह निकलता है कि 40 मिनट का ध्यान और फिर 23 घंटे की वेहोशी तो बहुत बुराई है वह तो चित दृशा पर है एक चित ऐसा और का कोटा निप्टा दिया दिन भर की की सांती का कीम अब मुझे लाजर मिल गया है इसलगर और उपद्र आओ का फिर तो भास ग्राबढ हो गई sound का हि लोग है जब जिम जाते हैं तो वो साथ में डाइटिंग भी शुरू कर देते हैं और कई जब जिम जाते हैं तो यह कहते हैं इधनी कैलरी जला तो रहा हूं तो और खा सकते हैं तो वो तो आपके चित्दी की दिशा पर है कि आप उसको कैसे क्या तरक उठ रहा है भीतर से तर्क क्या उठ रहा है एक चित कह सकता है ध्यान बड़ा शीतल था ये अनुभूती दिन भर चाहिए एक कह सकता है कि दिन भर की चीछलता निप्टा दी ना आओ अब ज़रा जलें आम तोर पे हम ऐसे ही होते हैं कि निपट तो गया प्रार्थना का कोटा अब आजा देखते नहीं हो अभी परेशान मत करना अभी प्रार्थना कर रहा हूं प्रार्थना पूरी होगी अभी धरा अभी क्या हुआ है कोटा पूरा हुआ है ना मेरी पार्च में निकल गया आपाजा